हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rajnish Sharma Classes में। Rajnish Sharma Classes एक ऐसा डिजिटल लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो आपकी एग्जाम को टारगेट करता है, वो भी to the point. So study any time anywhere with me Rajnish Sharma. दोस्तों, हम operation research में Transportation Model पढ़ रहे हैं और Transportation Model का कोई भी क्वेश्चन है दो स्टेप में आपको सॉल्व करना होता है। पहली स्टेप में हम इनिशियल बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन निकालते हैं और दूसरी स्टेप में हम ऑप्टिमल सॉल्यूशन निकालते हैं। पहली वाली जो स्टेप होती है उसमें North West Corner Rule, जो इससे पहले वाले वीडियोस में आपने देख लिया होगा। नॉर्थ वेस्ट के बाद पहले ही हमने दिया हुआ था लीस्ट कॉस्ट एंट्री मेथड, वो भी आप देख लीजिए। क्वेश्चन में कोई इंस्ट्रक्शन नहीं है, मतलब हमेशा आपको किससे करना है, VAM से, Vogel's Approximation Method से। उसके भी मैंने वीडियो इससे पहले अपलोड कर दिए हैं, अगर वो आपने नहीं देखे हैं तो पहले आप उन्हें देख लीजिए। आज जो आज का वीडियो है इसमें हम प्रोहिबिटेड रूट्स के ऊपर बात कर रहे हैं। अभी हम सब में पार्ट वन के ऊपर ही काम करना चाह रहे हैं कि पहले सारी वेराइटीज के ऊपर हम VAM लगा के देख लें। तो चार वेराइटीज की प्रॉब्लम्स होती हैं। पहली होती है मिनिमाइजेशन ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, वो हम इससे पहले डिस्कस कर चुके हैं। दूसरे नंबर पे होती है अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम, वो भी हम इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं प्रोहिबिटेड रूट। तो Transportation Model में अगर कहीं दिया हुआ है, क्वेश्चन में स्पेशली मेंशन होता है कि इस फैक्ट्री से इस गोडाउन पे आप शिपमेंट नहीं कर सकते हैं। वो कारण कुछ भी हो सकते हैं कि वहां की अभी रोड बन रही है, रेल का रोड कंस्ट्रक्शन हो रहा है, या किसी प्रकार का उपद्रव हो गया है, curfew and law and order की कुछ प्रॉब्लम्स हैं। दूसरा ये हो सकता है कि आप वेयर हाउस चेंज कर रहे हैं, आप जो गोडाउन था वो छोटा था या बड़ा था, अब आप उसको दूसरी जगह शिफ्ट कर रहे हैं फॉर एनी रीजन। तो अभी थोड़े टाइम के लिए आप इस फैक्ट्री से उस गोडाउन पर यूनिट का ट्रांसपोर्टेशन नहीं कर सकते हैं। इस केस को बोलते हैं प्रोहिबिटेड रूट्स। तो ये आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। फिर चौथी एक वैरायटी बचती है मैक्सिमाइजेशन, है ना। और मैं आपको ये भी बता दूं ये जो चार वैरायटी है, पहली है मिनिमाइजेशन, कुछ ना कहा जाए तो हमेशा मिनिमाइजेशन होता है। अनबैलेंस मतलब सवाल को हाथ लगाने से पहले आपको चेक करना है कि वो बैलेंस है या नहीं है। अगर अनबैलेंस है तो उसको आपको क्या करना पड़ेगा, बैलेंस करना पड़ेगा, डमी रो या डमी कॉलम ऐड करके, जो हम इससे पहले वाले वीडियो में देख चुके हैं। दूसरे नंबर पे अब आज जो हम लोग सीखने वाले हैं वो क्या है, प्रोहिबिटेड रूट्स। और इसके बाद वाले वीडियो में हम बात करने वाले हैं मैक्सिमाइजेशन की। ट्रांसपोर्टेशन का कोई भी क्वेश्चन है तो उस ट्रांसपोर्टेशन के कोई भी क्वेश्चंस के लिए आपको यही एक एल्गोरिदम फॉलो करना है। Transportation problem should be a balance problem. Balance का मतलब है डिमांड इक्वल्स टू सप्लाई होना ही चाहिए। तो सप्लाई और डिमांड इक्वल होगी तभी आप उस सवाल को आगे फर्दर प्रोसीड करेंगे, और अगर नहीं है तो वो क्या कहलाता है, अनबैलेंस ट्रांसपोर्टेशन प्रॉब्लम। तो अगर demand is not equal to supply तो convert into Balance problem. How will you convert? Add dummy row और dummy column whichever is required. जो भी कम है, जितना भी कम है वो आप देंगे, उसकी सारी एंट्रीज जीरो रखेंगे और उसको कन्वर्ट कर देंगे बैलेंस में। जब वो बैलेंस हो तो फिर वो क्या होना चाहिए, मिनिमाइजेशन होना चाहिए। और अगर मिनिमाइजेशन है तब जाके उस पर पहली स्टेप में आपको VAM लगाना है, फिर मोडी लगाना है, तब जाके ये क्वेश्चन कंप्लीट होता है। एग्जाम में अगर आप प्रैक्टिस करके नहीं गए हैं दोस्तों तो विश्वास मानिए आपका बड़ा नुकसान हो जाना है, क्योंकि ये पूरी प्रोसेस में नंबर ही नंबर्स होते हैं। एक भी आपने कहीं गड़बड़ करी तो आपके तीन नुकसान हैं। एक तो ये टाइम ले लेगा पैंतालीस मिनट्स, तो आपके पैंतालीस मिनट एग्जाम में चले गए। दूसरे नंबर पे मार्क्स भी नहीं मिले क्योंकि आपने कहीं भी कोई गड़बड़ करी है तो आखिरी तक आप करते रहेंगे, आंसर नहीं आएगा। और तीसरा पूरा पेपर अभी भी बचा है। तो ये कितना ज्यादा नुकसान है ट्रांसपोर्टेशन का एग्जाम में फेस करने में। एक तो आपके पैंतालीस मिनट टाइम बर्बाद हुआ, मार्क्स भी नहीं मिले और अभी पूरा पेपर बचा है। तो फिर एक ही रास्ता बचता है दोस्तों, कंप्लीट तरीके से प्रैक्टिस करिए। और प्रैक्टिस का दुनिया में कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, ठीक है। प्रैक्टिस ही है जो आपको आगे लेके जाएगी, ठीक है ना। तो अगर एक टीचर सब लोगों को पढ़ा रहा है तो फिर उनमें डिफरेंस क्यों आ रहा है? Just because of practice. Practice के लिए आप ये करिए, किताबें सारी अच्छी हैं पर ये किताब मैंने आप लोगों के लिए लिखी है, आप ये किताब जरूर से परचेस कर लें। ये आपको अमेजॉन पे भी मिल जाएगी, नहीं तो हमारे जो ऐप है उस ऐप को आप डाउनलोड कर लीजिए, गूगल प्ले स्टोर पे है, लिंक मैंने आपको नीचे दे रखी है, ठीक है। आप इसे डाउनलोड कर लीजिए, आईफोन यूजर्स भी इसको इंस्टॉल कर सकते हैं और लैपटॉप पे भी आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। अगर मैक्सिमाइजेशन का प्रॉब्लम है तो पहले उसको कन्वर्ट करना है मिनिमाइजेशन। कैसे कन्वर्ट करते हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। आपने बोला सर वो अनबैलेंस भी है और मैक्सिमाइजेशन भी है, तो अनबैलेंस पहले बैलेंस बनेगा, फिर मैक्सिमाइजेशन मिनिमाइजेशन बनेगा, फिर VAM लगेगा और मोडी लगेगा। मतलब आपको पूरे दिमाग में होना चाहिए कि बैलेंस होना चाहिए, मिनिमाइजेशन होना चाहिए, तो मुझे पहले स्टेप में VAM लगाना है फिर मोडी लगाना है। तो जो चार वेराइटीज हैं उसमें से आज हम तीसरी वेराइटी कवर करने वाले हैं, that is the prohibited route. तो या तो क्वेश्चन में मेंशन होगा, और अगर आपने ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो जरूर से ऐप डाउनलोड कर लीजिए, फटाफट आप सारे टॉपिक अपने टाइम के हिसाब से पढ़ पाएंगे। मैंने एक बड़ा स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम बनाया हुआ है ताकि आप फटाफट फटाफट अपने हिसाब से स्टडी कर सकें, और ढेरों प्रॉब्लम सॉल्व दिए हैं, ठीक है, और उनकी पी डी एफ भी लगा दी है। आज भी जो मैं पढ़ा रहा हूं इसका पी डी एफ भी आपको कहाँ मिल जाएगा, तो ऐप एप्लीकेशन पे जाएंगे तो ट्रांसपोर्टेशन मॉडल में आपको यूट्यूब लेक्चर यूट्यूब लेक्चर्स के साथ मिल जाएगा, ठीक है। तो ये जो मैं पढ़ाता जा रहा हूं ये भी आपको वहां पर अपलोडेड होते हैं, प्लस बहुत सारे क्वेश्चंस, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कंप्लीट कर लिया मतलब पास होने की गारंटी, लेकिन प्रैक्टिस का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। बार बार मैं आपको कह रहा हूं, अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। प्रैक्टिस ही है जो आपको आगे लेके जाएगी।
ठीक है, चलिए तो हम बात करते हैं क्वेश्चन की। किताब आप जरूर से ले लीजिए, किताब अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे परचेज कर सकते हैं, अमेजॉन से भी ले सकते हैं और app पे भी हमने ऑप्शन दिया है परचेज the book का। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन की। क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन में यहाँ पर अगर आप देखें तो W one, W two, W three, W four और चार वेयर हाउस से चार स्टोर पर भेजना है। तो फैक्ट्री से गोडाउन पे भेजना है या वेयर हाउस से स्टोर पे भेजना है, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो S one, S two, S three, S four, S five पर आपको ट्रांसपोर्ट करना है। डब्ल्यू थ्री से एस टू पर जो वैल्यू दे रखी है वो क्या दे रखी है, एम। इसका मतलब आप समझिए कि डब्ल्यू थ्री से आप एस टू पर ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते हैं, that is the prohibited route. तो अभी मैं आपको इन वीडियोस में क्या कर रहा हूं कि पहले हम हर टाइप की वैरायटी पे VAM लगाना सीख लें, फिर आप मोडी सीखेंगे और फिर एक complete question VAM MODI VAM MODI आपको कंप्लीट करना होता है। ठीक है, तो अभी हम बार बार पहले ताकि इससे VAM की भी प्रैक्टिस हो जाए आपकी और सारी वैरायटीज भी आपके सामने आ जाए, उसके बाद फिर हम एक कंप्लीट क्वेश्चन लेंगे और फिर VAM मोडी VAM मोडी के जितने भी सारे ऑप्शंस होते हैं वो सब app पे ऑलरेडी अपलोडेड हैं। डब्ल्यू फोर से एस फोर पे भी एम लिखा हुआ है, मतलब वेयर हाउस फोर से स्टोर फोर पे भी आप ट्रांसपोर्ट नहीं कर सकते हैं, कारण कुछ भी रहे तो वहां पर एम असाइन कर देते हैं। तो अगर उन्होंने अलग से लिख के दिया है और यहाँ कोई वैल्यू दी है तो आप उसे हटाकर क्या लिख देंगे, एम लिख देंगे। एम का मतलब है क्या, बिगेस्ट वैल्यू। तो मैक्सिमम वैल्यू के लिए हम वहां पर क्या लिख देते हैं, एम। अब आपको हमने बताया कि कोई भी क्वेश्चन हाथ लगाने से पहला काम होता है क्या लगाना, टोटल लगाना। तो पहले ये बैलेंस होना चाहिए। तो देखिए one fifty plus one fifty, three hundred plus four hundred thirty, ये सप्लाई की टोटल है आपके पास। इधर की बात करें eighty and twenty hundred, three hundred ten, eighty, three ninety plus sixty, four fifty. तो अब आप खुद ही देख रहे हैं कि यहां पर बीस यूनिट कम है। इसका मतलब क्या हुआ कि बीस यूनिट्स आपको प्रोवाइड करनी है और ये अनबैलेंस को बैलेंस करना है, और यहां पर आप डमी लिख दें। मतलब अगर आप समझना चाहें तो इसका मतलब ये हुआ कि स्टोरेज ज्यादा है और सप्लाई कम है, तो इसका मतलब ये जो बीस यूनिट है कहीं ना कहीं पर क्या रहेंगी, शॉर्ट रहेंगी। तो कहां शॉर्ट रहेंगी वो आपको पता लगता है। क्लियर है आपको बात? तो बीस यूनिट्स का मतलब भी समझिए कि बीस यूनिट है नहीं, तो इसका मतलब वो कहीं ना कहीं आप अलॉट करेंगे। अब जब अलॉट करेंगे इसका मतलब है क्या कि वो गोडाउन खाली रहेगा, वो स्टोर खाली रहेगा। ठीक है, तो ये बीस यूनिट जहां भी अलॉट होंगी, यहां पर हुआ तो उसका मतलब है यहां पर बीस यूनिट्स की जगह खाली रहेंगी, बीस यूनिट्स वहां पर नहीं प्रोवाइड होंगे। क्लियर है? अब बात करते हैं, आपको पता है VAM निकालने के लिए क्या करते हैं, पेनल्टी निकालते हैं। हम कह चुके हैं कि जब आप जीरो इंट्रोड्यूस कर देते हैं तो इस जीरो को वही सम्मान मिलेगा जो बाकी डिजिट्स को मिलता है। आप ये मत सोचिए कि अरे ये तो मैंने लगाया, ठीक है। अब ये सवाल का हिस्सा है, जैसे सवाल किया जाता है एग्जैक्ट वैसे ही आपको करना है। तो सबसे पहले आपको पता है पेनल्टी निकालते हैं। पेनल्टी निकालने का क्या रूल है, तो सबसे स्मॉलेस्ट सिक्स then nine, दोनों का difference three, that is known as penalty. Smallest two and five, the difference is three. Smallest and next to smallest, smallest is three, seven, four, smallest is two and five, that is three and zero. अब यहां पर smallest is zero and five, तो difference is five. Zero and six, smallest is six. Zero and two, difference is two. Zero and three, three. Zero and two, ठीक है। अब सबसे बड़ी पेनल्टी से इंटर करते हैं। VAM के लिए क्या रूल है, फाइंड the penalties, निकाल लिया आपने। Second step, enter from the highest penalty. तो ये हाईएस्ट पेनल्टी से आपको क्या करना है, इंटर करना है। तो enter from highest penalty, enter from highest penalty and select the minimum cost. तो ऑब्वियस बात है कि यहां पर मिनिमम कॉस्ट क्या होने वाली है, जीरो ही होने वाली है। उस पर डिमांड और सप्लाई which ever is less. तो अभी हमारे पास सप्लाई कितनी है, ट्वेंटी, और डिमांड क्या है, सिक्सटी। तो ये कैंसिल होके क्या बचा, फोर्टी, और यहां पर ये क्या हो गया, जीरो। जो जीरो हो जाए उसको आप डिलीट कर दीजिए, उस रो को हटा दीजिए और फिर से लिख लीजिए। अब हो सकता है आपके टीचर ने बोला कि अरे यहीं पर पेनल्टीज निकाल लीजिए, मेरी किताब में भी मैंने वहीं पर पेनल्टीज निकाली, लेकिन हमने जगह बचाई। मैं फिर कह दूं कि आपकी एक सिंगल मिस्टेक पूरा सवाल स्पॉइल कर देगी। तो it's always better कि आप इसको फिर से रीराइट कर लें और पेनल्टीज निकाल लें। लिखने में समय जरूर लगता है लेकिन गड़बड़ रुक जाती है दोस्त, है ना। अब एक गड़बड़ और हो सकती है, जब आप पेज पलट के लिखेंगे तो वो गड़बड़ हो सकती है, वो आपको रोकना है। मैथमेटिक्स के नियम और यातायात के नियम एग्जैक्ट सेम, नजर हटी दुर्घटना घटी। अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि मैंने कहा अरे मैं तो ड्राइवर हूं, इतने सालों से गाड़ी चला रहा हूं, तो भी एक्सीडेंट हो सकता है। मैं कहूं कि मैं टीचर हूं, इतने सालों से maths पढ़ा रहा हूं, मेरा भी ध्यान हटेगा, गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, नजर हटी दुर्घटना घटी, the same way. तो आपका काम है कि फुल कॉन्सेंट्रेशन से एक एक करके फिर से कर लीजिए। कहीं आपको ऐसा हो कि सर हमारे कॉलेज में ऐसा बताया है, हमारी टीचर ने ऐसा बताया है, तो आप थोड़ा सा बच्चों वाली आदतों से ऊपर उठ जाएं। सब किताबों में दिया है, स्टैंडर्ड बुक्स हैं, आप किसी भी लाइब्रेरी में जाइए, एस डी शर्मा जो सबसे पुरानी किताब है भारत की, उसमें देखिए पहला क्वेश्चन आपको बार बार रीराइट करके ही उन्होंने बताया है। फिर उन्होंने लिखा है शॉर्टकट टू VAM कि एक ही जगह पर सारी पेनल्टीज निकाल दो। तो वो किताबें अपनी जगह बचाती हैं, आपको जगह नहीं बचाना है, आपको अपने मार्क्स बचाना है। तो is always better. ठीक है, देखिए सलाह देना मेरा काम है, मानना ना मानना आपका काम।
ठीक है। तो मैं तो जब भी सवाल करता हूं मैं तो पूरा रीराइट करता हूं, तो मैंने एक स्टेप तो उसकी फिर से रीराइट करके लिखी हुई है, तो फिर से लिख लिया पूरा क्वेश्चन। अब वो जीरो वाला जो हट गया वो हटा ही दिया है हमने। अब फिर से क्या निकालते हैं, पेनल्टी। तो six and nine penalty is three, two and five penalty is three, three and seven penalty is four, two and five penalty is three. Now five and five penalty is zero. Smallest और नेक्स्ट टू स्मॉलेस्ट भी फाइव ही है, फाइव एंड फाइव, तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट जब भी सेम आ जाए zero. Six and twelve, six and twelve, six, two and seven, five, three and ten, two और सिक्स, फोर। बार बार पेनल्टी। अब देखो गड़बड़ होने के चांसेस ही नहीं, एक सिंगल पेनल्टी निकालना है, हाईएस्ट पेनल्टी से इंटर करना है, सबसे छोटी कॉस्ट, तो एम कभी परेशान करेगा ही नहीं। सबसे छोटी कॉस्ट पे डिमांड और supply whichever is less, one twenty और टू हंड्रेड टेन, तो यहाँ पर आ गया one twenty, one twenty two hundred ten में से चला गया, आपके पास कितने बचते हैं नाइन्टी, और one twenty minus one twenty zero, जो जीरो हो जाए उसको हटा दो, है ना। ये मैं आपको क्रॉस करके जरूर बताता हूँ, पर आपको क्रॉस नहीं करना है, बस अगली बार उसको रीराइट नहीं करना है। तो अब मैं यहीं आपको एक फ्रेम पे ही कर देता हूं, अब फिर से लिख लीजिए। तो ये W one, W two और W four, यहीं पर पेनल्टी निकालने के बजाय एक बार फिर से लिख लो, S one, S two, S three, S four, S five, और ये बॉक्स भी बना लो। तो ये बॉक्स बनाने का मतलब है पेनल्टीज के साथ मैच वो नहीं होगा कि ये नंबर या ये नंबर, ये हमें पता होगा कि क्या लिख रहे हैं हम। तो ये आपके पास eighty, forty, twenty, ninety, eighty, बार बार टोटल लगा लो, कोई गड़बड़ नहीं आना चाहिए, बस इतनी सी बात ध्यान रखो। Thirty and one thirty, one thirty and thirty, one sixty plus one fifty, three hundred ten. यहां भी देख लीजिए अस्सी और ये सौ, एक सौ नब्बे, दो सौ सत्तर और तीन सौ दस, टोटल मैच कर लीजिए। फिर अब ये लिख लेते हैं यहाँ, तो ये nine, twelve, ten, ten, six, five, eighteen, twelve, eleven, two, five, six, two, M.
और एट। अब फिर से क्या निकालनी है, पेनल्टी। बार बार एक बार लिख लो हटा के, वहीं पर पेनल्टी निकालने की गड़बड़ मत करिए, फिर से लिख लो। एक बार लिखने में टाइम लगता है लेकिन उतना हमारे मार्क्स बच जाते हैं। टू और five three, two and five again three, five and five zero, six and twelve six, two and ten eight, ten and eleven one और two six four. Enter from highest penalty, highest penalty से इंटर करिए और सबसे छोटी कॉस्ट उसी रो या उसी कॉलम में, अगर रो में इंटर करा है, जहां से भी इंटर कर रहे हैं उसकी छोटी कॉस्ट। तो ये देख, अब मुझे पता है ये ट्वेंटी और थर्टी, ध्यान ही नहीं जाना ना इन पे, ये तो अलग से लगे हुए। तो ट्वेंटी और थर्टी, ये ट्वेंटी आपने दिया जीरो और वन थर्टी में से ट्वेंटी चला गया तो हंड्रेड एंड टेन। अब ये जीरो हो गया मतलब इसको हटा दें, है ना। ये आपको मैं काट के बताता हूँ, आप बस ये करेंगे कि अगली बार जब लिखना होगा तो हम उसको नहीं लिखेंगे। तो W one W two, W one W two और W four, W one W two W four, S one S two S four S five, S one S two S four S five, one fifty thirty. Page पलटने में गड़बड़ नहीं होना चाहिए, बस उसका ध्यान रखना है। Eighty forty ninety eighty, eighty forty ninety eighty, कुछ गड़बड़ तो नहीं करा, टोटल लगा लो। तो यहाँ पर टोटल लगाएंगे तो ये क्या इतना आ रहा है, टू नाइन्टी। यहाँ की टोटल लगाइए, आठ दूनी सोलह और चार दो और टू नाइन। कुछ भी गड़बड़ होगी ना तो आप अपनी टोटल से पकड़ पाएंगे। Nine twelve ten six, nine twelve ten six. अब आपने एक भी गड़बड़ कर दी ये पेज पलटने में, पूरा सवाल स्पॉइल हो गया, कुछ भी नहीं मिलता है। Five eighteen eleven two. तो इसलिए बच्चों जैसी बात मत करना कि सर स्टेप मार्किंग होती है क्या, कुछ नहीं होती। Five six M eight, five six M और eight, five six M eight. अब फिर से क्या निकालते हैं penalty, six and nine the penalty is three, two and five penalty is three, five and six penalty is one, five five zero, six twelve six, ten eleven one, two six four. Highest penalty सब में three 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 one, highest penalty, highest penalty से इंटर करिए। सबसे छोटी कॉस्ट पे डिमांड और सप्लाई फोर्टी और हंड्रेड एंड टेन, आपने कहा फोर्टी, ये forty minus forty zero, hundred and ten minus forty कितना हो गया सेवेंटी, जो जीरो हो जाए उसको हटा दी। फिर से लिख ली, तो अभी आपको एक फ्रेम पे इसीलिए एक करके बता रहा हूं। तो डब्ल्यू वन, डब्ल्यू टू और W four, S one, S four और एस फाइव। अब इसके बाद की अगर हम बात करें तो यहां पर आपको क्या करना है, ये हो गया एटी, नाइंटी, एटी और इधर one fifty, thirty and seventy, hundred, two fifty, आठ दूनी सोलह, आठ तिया चौबीस और ये दो सौ पचास। बार बार टोटल लगा लो, गड़बड़ होगी ही नहीं। और देखिए प्रोहिबिटेड मतलब कभी एम पे ऊपर क्या नहीं होगा, अलॉटमेंट होगा ही नहीं। अब वो प्रोहिबिटेड का क्या कहानी है वो अब बस आगे ही आने वाली, फिर आपको समझ में आएगा कि इतनी प्रैक्टिस की जरूरत है। और आप सर्च करिए तो फिर आपको यूट्यूब पे भी कोई इतने डिटेल्ड वीडियो नहीं मिलेंगे, ठीक है ना, क्योंकि ये बहुत लंबी प्रोसेस है और स्टेप बाय स्टेप है। और इसीलिए हम आपको कह रहे हैं कि आप ऐप डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि प्रैक्टिस का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है और बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है। कोई टीचर लगातार आपको कोई क्वेश्चन दे, आप उसका वीडियो पॉज करें, आप उससे पहले करें और फिर गलतियों को ढूंढें, तब जाके आप एग्जाम के लिए कंफर्टेबल हो पाएंगे। देखें तो nine, ten, six, five, eleven, two, five, M, eight, six, nine. फिर से क्या निकालना है, पेनल्टी, और पेनल्टी क्या आया three, five two three, five eight three, five five zero, ten eleven one. M का क्योंकि बिगेस्ट वैल्यू है, कभी परेशान नहीं करेगा। आप कैसे करेगा वो अभी जस्ट इसके बाद आपको समझ आएगा कि ये चीजें टीचर ही बता सकता है। हाईएस्ट पेनल्टी से आपको इंटर करना है, तो ये हाईएस्ट पेनल्टी इन सब में देखना, तो हाईएस्ट पेनल्टी से आप इंटर करेंगे और सबसे छोटी कॉस्ट, सबसे छोटी कॉस्ट पे देखें तो सबसे छोटी कॉस्ट क्या है टू, थर्टी और एटी, ये थर्टी, तो यहां पर ये क्या आया फिफ्टी, और थर्टी माइनस थर्टी जीरो, ये जो जीरो हो जाए उसको हटा दीजिए। फिर से लिख लीजिए तो nine ten six, W one W four, W one W four, ये आदत में बना लीजिए तो अपने को पता है कि इससे गड़बड़ नहीं होती। S one S four S five, S one S four S five, one fifty seventy, one fifty seventy, इधर eighty ninety fifty, eighty ninety और फिफ्टी, टोटल लगा लीजिए। तो यहाँ पर कितना आ रहा है, टू ट्वेंटी। इसकी भी टोटल लगा लेते हैं, ट्वेंटी इसको दे देते हैं, हंड्रेड टेन इसको दे देते हैं, थर्टी, टू हंड्रेड ट्वेंटी। अब nine ten six, nine ten six, five M eight, ये देखिए फाइव एम एट। अब यहां ये सीखने वाला पॉइंट है, डिफरेंस निकालें, फिर से पेनल्टी निकालें, तो यहां पर आया six nine three, five eight three, nine five four, M minus ten. और इसीलिए फिर मैं कह रहा हूं यूट्यूब पे सर्च करो आपको नहीं मिले, काफी लंबा एक्सपीरियंस चाहिए, क्योंकि क्या होता है देखो आप भी यूट्यूब पे लेक्चर्स बना सकते हो, जो आपका आता है उतना पढ़ा दो, लेकिन और आपने बोला मुझे और सिखाओ तो उन्होंने कहा नहीं साहब इतना ही है। इसीलिए हम कह रहे हैं App पे जाइए, App पे सारे सब्जेक्ट सारे टॉपिक बड़े सिस्टमेटिक तरीके से हमने अपलोड कर दिए हैं। पुराना मुझे पच्चीस साल हो गए इस सब्जेक्ट को पढ़ाते हुए, तो इसीलिए मैं किताब भी लिख पाया और बड़े सिस्टमेटिक तरीके से मैंने पूरे वीडियो लेक्चर्स ने डिजिटलाइज कर दिए हैं। आप अपने टाइम के अनुसार जब चाहें study any time anywhere, start study, बस केवल आपको पढ़ना शुरू करना है। अब यहां पे देखिए m minus ten और सिक्स माइनस एट क्या हो गया, टू। तो m हमने बोला था मैक्सिमम वैल्यू, तो मैक्सिमम माइनस टेन मतलब यही सबसे ज्यादा मैक्सिमम होगा। अब यहां पे एक दिमाग के सर मान लीजिए यहाँ m है और यहाँ एक और m होता, तो अभी मैं आपको समझाने के लिए बताऊं तो देखिए ये चीजें आप क्लासरूम में ही डिस्कस हो सकती हैं, यूट्यूब पे, गूगल सर्च, चैट जीपीटी, जो चाहे वो देख लो, फिर आपको पता लगेगा कि क्यों why we need a teacher. ठीक है ना, तो टीचर थ्योरी सब्जेक्ट लगातार पढ़ाए जा सकते हैं, पढ़े जा सकते हैं। प्रैक्टिकल में जब ऐसी सिचुएशन कब आएगी, जब आप प्रैक्टिस करते हैं, और प्रैक्टिस करते हैं तब फिर ऐसे सवालों के जवाब फिर कहीं नहीं मिलते हैं कि किससे पूछने जाऊं कि एम टेन और एम एट आया तो एंट्री कहां से लेनी। अब ये चीजें मिसिंग है, इसलिए YouTube आपको पूरी तरीके से तैयारी नहीं करवा पाता है, या जो लोग तैयारी करते हैं उनके पेपर उतने अच्छे नहीं जाते हैं, क्योंकि दो वीडियो इनको देखे, तीन वीडियो उनके देखे, चार वीडियो उनके देखे, और सब ऊपर ऊपर ही पढ़ा रहे हैं, सुपरफिशियली पढ़ा रहे हैं।
डिटेल करना पड़ेगा, और डिटेलिंग ऐसे हो, और फिर उसका ऑथेंटिक होना जरूरी है। आज आप देख ही रहे हैं कि आयुर्वेदिक का ज्ञान व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे जो आ रहा है अपने हिसाब से बोल रहा है, इसके साथ ये मत खाइए, सुबह उठ के ऐसा मत करिए, शाम को सोते से पहले ऐसा करिए। किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर से पूछोगे, उन्होंने कहा साहब हमसे कोई पूछ ही ना रहा है, अपने ही मन से कोई भी रील बना देता है, कुछ भी बोल देता है। तो आपको समझना पड़ेगा आज की इस ए आई में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में क्या सही है और क्या सही है, तो उसके लिए आपको ऑथेंटिक लिटरेचर जाना पड़ेगा। कॉलेज की लाइब्रेरी जाइए, बुक उठाइए, S D Sharma, Heera Gupta, N D Vora, J K Sharma, हमारी किताब उठाइए, कोई भी किताब उठाइए, फिर आपको पता लगेगा कि ऑथेंटिसिटी का कितना इंपॉर्टेंस है। कर लिया, एग्जाम दी, रिजल्ट नहीं आया, बेकार आया, कम नंबर आए, तो गड़बड़ आपने ये करा कि आपने पूरा ही उसके ऊपर रिलाई कर दी। आपको एक ऑथेंटिक टीचर से लगातार ट्रेनिंग लेनी, ठीक है। अब एम टेन और एम एट ऐसी सिचुएशन आ जाती तो, आई तो नहीं, पर आ जाती तो, अब मैं ये सवाल ही नहीं पढ़ाता तो तो आप पहले तो प्रोहिबिटेड रूट के सवाल ढूंढ के देखो यूट्यूब पे, वही नहीं मिलेंगे आपको। मिले हैं तो बस एक बार बता दिया, ये बताया ही नहीं। एम को मन में हजार मान लो, तो हजार माइनस दस या हजार माइनस एट, तो फिर आपको पता लगेगा कि आपको यहां से एंट्री करनी ऐसी सिचुएशन। क्यों? क्योंकि एम मतलब बिगेस्ट वैल्यू, तो मन में हजार मान लो, हजार माइनस दस नौ सौ नब्बे, हजार माइनस आठ नौ सौ बयानवे, नाइन नाइन टू, और नाइन नाइन टू मतलब ये बड़ा है, और इधर से एंट्री लेते हो। तो ऐसी सिचुएशन आती है। और आपने बोला सर बाय चांस एम पे कभी अलॉटमेंट हो गई नहीं, क्योंकि आप इधर से एंट्री करा, सबसे छोटी कॉस्ट क्या है टेन, उसी पे अलॉटमेंट होगा। आपने बोला बाय चांस यहां भी ऐसे फंस गए सर कि एम पे एंट्री हो गई, तो क्या करेंगे? तो ये आपको एस डी शर्मा में क्वेश्चन मिलेगा, उनका आंसर एम पे ही आ रहा है, तो फिर उन्होंने लिखते हैं उसको सूडो सॉल्यूशन कि अब इसका मिनिमाइजेशन संभव नहीं है, यहीं पर रुक जाएगा सवाल। फिर आपको पार्ट टू मोदी लगाने की जरूरत नहीं है। सब सोचना है, ऐसा हो तो, ऐसा नहीं हो तो, इसलिए आपको एक एक्सपीरियंस, एक्सपर्टाइज फैकल्टी की जरूरत है जो आपको इस पूरे operation research के सफर को आसान बनाए। और इसीलिए हमने ऐप बना दिया है, आप इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। पुराना वाला ऐप एक और था हमारा इससे पहले, वो अब आप हटा दीजिएगा अगर आपने पहले डाउनलोड कर रखा है तो। इस नए आइकॉन के साथ अब हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। चलिए अभी पहले इस सवाल को कंप्लीट करें। तो ऐसी कोई सिचुएशन आती है तो ये ध्यान रखने वाली बात, ठीक है, कि कहां से एंट्री करना है। और अब एंट्री करा, ये टेन फिफ्टी नाइन्टी और वन फिफ्टी, ये नाइन्टी, तो नाइन्टी माइनस नाइन्टी जीरो, और ये आपका क्या आ गया सिक्सटी। अब फिर से अब क्या आ रहा है, जो जीरो हो गया इसको कैंसिल कर दीजिए। तो अब आपके पास क्या आता है, W one, W four, S one और एस फाइव। तो यहाँ पर एटी, यहाँ पर फिफ्टी, यहाँ पर सिक्सटी और यहाँ पर seventy. Nine six five eight, nine six three five eight three nine five four six eight two. Highest penalty से इंटर करना है, हाईएस्ट पेनल्टी से इंटर करना है। और सबसे छोटी कॉस्ट, सबसे छोटी कॉस्ट सेवेंटी और एटी, तो सबसे छोटी कॉस्ट फाइव, सेवेंटी और eighty, whichever is less. Seventy दिया, यहाँ पर आपके पास टेन, यहाँ पर क्या हो गया, जो जीरो, जो जीरो हो गया उसको उड़ा दीजिए। अब केवल आखिरी में आपके पास क्या बचा, डब्ल्यू वन बचा है, यहाँ पर सिक्सटी, यहाँ पर टेन, यहाँ पर फिफ्टी। जब आखिरी एक रो और एक कॉलम बचे तब आपको क्या नहीं करना है, पेनल्टी नहीं निकालना है। मेरे पास साठ रुपए हैं, एक दोस्त को दस देना है, एक को पचास देना है। अब इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि पहले किस दोस्त को दिए और बाद में किस दोस्त को दिए, दोनों को ही देना है। ये जीरो, ये जीरो, ये जीरो। अब पूरा क्वेश्चन हम लिख लेते हैं, वो फिर से लिख लेते हैं और उसकी हेडिंग डालिएगा I B F S by V A M. और जहां जहां आपने अलॉटमेंट करे हैं एस वन और एस फाइव, तो एस वन और एस फाइव पे दस, एस वन और एस फाइव ये कितना करा है आपने, फिफ्टी। एक एक अलॉटमेंट जो करे हैं टेन और फिफ्टी वहीं लिख लीजिए। फिर डब्ल्यू फोर और एस वन पे सेवेंटी, डब्ल्यू फोर और एस वन पर सेवेंटी, तो ये सेवेंटी और टेन एट। फिर आपने अलॉटमेंट किया है डब्ल्यू वन और एस फोर, तो W one S four, W one S four, तो यहां पर आपने किया है नाइन्टी, ये नाइन्टी है ना। अब इसके अंदर आ जाइए W two S five thirty, W two S five, W two S five यहाँ पर थर्टी। यहाँ किससे पहले आइए, यहाँ पर क्या दिया है, तो W four S two, W four S two, तो W four S two, W four S two, इस पे आपने कितना दिया है फोर्टी। और यहाँ पर ये हमारे पास इसकी टोटल थी, यहाँ पर आपके पास डमी वो भी आएगा, सारी वैल्यूज क्या होंगी जीरोस, और ये ट्वेंटी, टोटल फोर फिफ्टी और four fifty in both the cases. अब इसके बाद देखिए थर्टी हो गया, फोर्टी हो गया। अब यहां पर है W four S three, W four S three, W four S three, ये ट्वेंटी और ये आखिरी वाला ट्वेंटी। अब चेक करो, ten ninety hundred plus fifty one fifty, okay, thirty, okay. अब देखो ऑटोमेटिक समझ में आया कि अरे एक कुछ लिखना भूल गए, तो कहाँ लिखना भूल गए हैं जरा देखिए। तो ऑटोमेटिक आपने कहीं भी कुछ छोड़ा हुआ होगा तो वो यहाँ से पकड़ में आ जाए। यार W three S four, W three S four one twenty, ये वन ट्वेंटी, ये भी okay. Seventy plus forty hundred and plus twenty thirty और ये ट्वेंटी। और इधर भी चेक करो, ten seventy eighty okay, twenty forty sixty okay, twenty okay, one twenty and ninety two hundred ten, thirty fifty eighty okay. अब ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट निकालनी, तो अब जो आप निकालेंगे वो क्या कहलाएगा, टोटल, आप नीचे लिख लीजिएगा टोटल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट। और वो कैसे निकालेंगे, रुपीज में दे रखी है, टेन इंटू नाइन्टी, तो टेन इंटू नाइन, दस यूनिट भेजी है आपने और एक के नौ रुपए लगते हैं। Ninety into ten plus fifty into six plus thirty into two plus one twenty into three plus, order कुछ भी रख सकते हैं आप, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, seventy into five plus forty into six plus twenty into two plus twenty into zero, ये आया आपका ninety plus nine hundred plus three hundred plus sixty plus three sixty plus three fifty plus two forty plus forty plus zero. Total लगा लेते हैं तो नौ छः पंद्रह, एक हज़ार, तेरह सौ पचास, सत्रह सौ, और ये आ गया आपका rupees two three four zero. ये चालीस उसको दिए तो ये चार सौ होगा, टू थ्री फोर जीरो। देखें तो ये अब आपका पार्ट वन हुआ। अब इसके बाद आपको क्या करना है, तो VAM लगाया, VAM के बाद क्या लगाना है, मोडी लगाना।
तो कंप्लीट कब होगा? ये आधा पार्ट हुआ। तो अभी मैंने आपको अभी इन लेक्चर्स में लगातार आपको क्या सिखाना है, पहले VAM की, क्योंकि VAM की प्रैक्टिस गलत हुआ तो मोडी वैसे ही गलत हो जाए। तो अभी सबसे पहले क्या करना है, VAM की। तो VAM में कितनी वैरायटी के क्वेश्चंस होते हैं, मतलब ट्रांसपोर्टेशन के चार वैरायटी क्वेश्चन है, मिनिमाइजेशन, अनबैलेंस, प्रोहिबिटेड और मैक्सिमाइजेशन। अब नेक्स्ट वीडियो में आप क्या सीखेंगे, मैक्सिमाइजेशन, है ना। और अभी आज हमने जो सीखा वो क्या था, प्रोहिबिटेड भी था और अनबैलेंस भी था। इससे पहले वाले वीडियो में आपने क्या देखा था, अनबैलेंस। उससे पहले वाले वीडियो में क्या देखा था, मिनिमाइजेशन। अभी पहले VAM की प्रैक्टिस करिए। जब VAM व्यवस्थित हो गया मतलब आधा पार्ट अपना कंप्लीट हो गया। अब आधा पार्ट मोदी और सीखना है, मॉडिफाइड डिस्ट्रीब्यूशन मेथड, तब जाके ट्रांसपोर्टेशन कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, तो छोटे छोटे कदम और आसमान को छूने का दम वो होना चाहिए। धीरे धीरे आगे बढ़ते जाइए, पूरी जर्नी में मैं आपके साथ हूं। Operation research को एकदम आसान बना, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, take care, जय हिंद।